तो दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ कच्चे पपीते की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सी रेसिपी। आज हम बनाने वाले हैं स्वीट रेसिपी और इसे बनाने में आपको सिर्फ 10 से 15 मिनट का टाइम लगेगा और फटाफट से बन जाती है, बहुत ही टेस्टी लगती है और इसे हम बनाएंगे बिना शुगर के। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे पपीते को पहले अच्छे से धुल लिया है मैंने और इसको काट लिया है, इस तरह से पीसेस अलग कर लेते हैं इसको। अब इसको क्या करना है हमें, इसका जो छिलका है ना उसे हमें हटा लेना है, अच्छे से इसे साफ़ कर लेंगे छिलके को और जो अंदर वाला भाग होता है ना उसको भी हमें अलग कर लेना है, मैं भी आपको दिखाऊंगी। तो यहाँ पे छीलने के बाद ये जो कि अंदर वाला जो ये भाग होता है ना जहाँ पे बीज लगी होती है वहाँ पे भी इसको हमें साफ़ कर लेना है। अब यहाँ पे मैंने थोड़ा सा मोटा वाला ग्रेटर लिया है, इसमें हमें इसको घिस लेना है। अगर आपके पास थोड़ा और मोटा है हो ना तो वो भी आप ले सकते हैं। तो यहाँ पे इस तरह से बस घिसने में ही थोड़ा सा आपको टाइम लगेगा, बाकी टाइम आपको नहीं लगेगा इसको बनाने में, बहुत जल्दी बन जाती है, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है ये पपीते की रेसिपी। तो यहाँ पे इस तरह से मैंने इसको घिस लिया है और अब डालेंगे एक छोटा चम्मच देसी घी, दो हरी इलायची, हल्का सा जब गर्म हो जाए इलायची तो इसमें पपीते को हम डाल देंगे और कुछ सेकंड्स के लिए चला लेंगे। चलाने के बाद क्या करना है आपको, इसमें गैस पानी वगैरह कुछ भी नहीं डालना है, बस इसी तरह से ना गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो कर देना है और कवर करके दो मिनट के लिए इसी तरह से आपको छोड़ देना है। आप देखेंगे कि अच्छे से ना ये जो पपीता है वो नरम हो जाएगा। आप देखिए इस तरह से आप गैस का फ्लेम आप फुल कर सकते हैं या मीडियम करके इसको थोड़ा सा भून लीजिए ताकि इसको जो भी पानी इसमें है ना वो ख़त्म हो जाए। अब जब पानी ख़त्म हो जाएगा तब यहाँ पे मैं ले रही हूँ आधा लीटर दूध, फुल क्रीम दूध है, मलाई वगैरह जो भी थी सब मैंने इसमें डाल दिया है। अब इसको चला लेते हैं। अब इसकी स्वीटनेस के लिए मैं क्या यूज़ कर रही हूँ, यहाँ पे देखिए मैंने Zindagi Stevia की ये टैबलेट आपको मिल जाती है इस तरह से। यहाँ पे पाउच में जो होता है ना पाउडर होता है जिसमें कि Zero Calories होती है, Zero Carbohydrate होता है, Zero sugar है। जैसे कि आपके घर में डायबिटीज़ के पेशेंट है या फिर आप डाइट फॉलो कर रहे हैं, शुगर नहीं ले रहे हैं, तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। इसमें पाउडर के फॉर्म में भी आता है और लिक्विड में भी आपको मिल जाता है, टैबलेट मिल जाती है। तो ये हंड्रेड परसेंट नेचुरल है, आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आज मैं इसी का यूज़ करने वाली हूँ। यहाँ पे मैं तीन पाउच इसका इसमें डाल देती हूँ और इसकी स्वीटनेस ना बहुत ही कमाल की है, बिल्कुल हल्का मीठा सा लगेगा, आपको लगेगी नहीं कि आपने इसमें शुगर नहीं ऐड किया है। तो जो शुगर के डायबिटीज़ के पेशेंट होते हैं ना वो मीठा नहीं खा पाते हैं, तो इस तरह से आप नेचुरल चीज़ों का यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी सी ये रेसिपी बनके तैयार होती है। मैंने कुछ ड्राई फ्रूट लिया है और इसमें जैसे काजू बादाम पिस्ता जो भी आपको डालना है वो डाल सकते हैं। अब इसको तेज़ आँच करके मैंने पका लिया है। तो यहाँ पे कच्चे पपीते का हलवा हमारा बनके तैयार हो गया है, बहुत ही टेस्टी बनता है। तो इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आप सभी को बहुत पसंद आएगा। तो यहाँ पे मैं आपको सर्व करके भी दिखा देती हूँ। तो मैं आपको बता दूँ कि अगर आप Zindagi Stevia के ये नेचुरल स्वीटनर बाय करना चाहते हैं तो इसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप जाके चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने कुछ ड्राई फ्रूट के साथ देख सकते हैं इसको सर्व किया है, बहुत ही टेस्टी लग रहा है देखने में ना, और खाने में बहुत टेस्टी है। तो इसे आप ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, कमेंट में भी बता दीजिएगा कैसी।